सो, आज हम क्रिएट करने वाले हैं welcome board wedding में के लिए। सो, उसके लिए आपको कुछ सामग्री चाहिए होगी तो मतलब एलिमेंट्स चाहिए होंगे एलिफेंट ब्राइड एंड ग्रूम इस तरह की कोई shape and then idol Ganesh ji का एंड सिटिंग के लिए इस तरह का element and lighting and backdrop. Let's start this video. So so, सबसे पहले आपको Canva की वेबसाइट पे जाना होगा। ये सारे एलिमेंट जो हमने स्टार्टिंग में दिखाई थी वो आपको मिल जाएँगे पिनिंटरेस्ट वेबसाइट से। और बाकी जो एलिमेंट्स हम यूज़ करेंगे फ्लावर्स वगैरह वो Canva पे अवेलेबल हैं फ्री में। सो, सबसे पहले आप सर्च करो wedding card, आपके पास ऑप्शंस आ जाएँगे जितने भी Canva पे अवेलेबल हैं। अब ये आपकी चॉइस है, आप उसको लैंडस्केप में क्रिएट करना चाहते हो या पोर्ट्रेट मोड में। सो, यहाँ पे मुझे काफ़ी सारे एलिमेंट, काफ़ी सारे कार्ड दिख रहे हैं अलग अलग तरह के। सो, इसमें से जिसमें सबसे अच्छे से टेक्स्ट लिखा हुआ होगा वो मैं ले लूँगी। सो, हम एक सीरीज़ भी लाने वाले हैं जल्दी जिसमें सारे फंक्शंस का कार्ड होने वाला है। ये काफ़ी ठीक लग रहा है मुझे क्योंकि इसमें सारे ब्राइड एंड ग्रूम सबका अच्छे से लिखा हुआ है। सो welcome board क्या होता है बेसिकली, जब आप किसी रेस्टोरेंट होटल में अपनी वेडिंग के लिए जाते हो तो वहाँ पे आपके स्वागत में या फिर जो भी इवेंट होता है जब स्टार्टिंग होते हैं सारे वेडिंग की फंक्शंस की, तो एक welcome board create कराया जाता है ब्राइड एंड ग्रूम की फैमिली की तरफ से, ताकि सारे जो जितने भी गेस्ट हों जब वो एंट्रेंस पे मतलब एंटर कर रहे हों वेन्यू पे, तो वहाँ पे वो उसको देख सकें कि हाँ फेस्टिविटीज़ स्टार्ट हो चुकी हैं बेसिकली। सो ये वाले में काफ़ी टेक्स्ट सही है, आप इसमें बस अपने जो भी ब्राइड एंड ग्रूम का नेम है वो चेंज कर दो। सो मुझे यहाँ पे मैं डाल देती हूँ यहाँ पे संगीता, ठीक है, और यहाँ पे मैं डाल देती हूँ सलमान, ठीक है। ये टेक्स्ट आप खुद एडिट कर लेना एक बार, जो भी आपके ब्राइड ग्रूम का नेम है, और ये एक welcome board है, ठीक है। सो हम पूरी एक सीरीज़ जल्दी लाने वाले हैं, हम आपको लास्ट में दिखा देंगे कि किस तरह के बहुत ही अच्छा कंटेंट क्रिएट हुआ है, बहुत ही सुंदर सुंदर wedding card create हुए हैं। जो भी आप इंस्टाग्राम पे देखते हो ना अच्छे से, वो सारे हमने क्रिएट करे हैं, हल्दी, मेहंदी, एंगेजमेंट, वेडिंग। अभी हमें उसके लिए शूट करना है। आ, हम उस उन एलिमेंट्स को रियल में भी शो करने की कोशिश करेंगे, let's see वो हो पाता है कि नहीं। सो सारे इवेंट की एक सीरीज़ आने वाली है, तो आप मुझे कमेंट में बताना कि सारे जितने भी कार्ड्स हैं मेहंदी हल्दी उसको मैं एक वीडियो में डाल दूं, या आप चाहते हो कि मैं उसे वन बाय वन अलग-अलग वीडियो में डिवाइड करके आपको शो करूं। जो भी आप हो कमेंट में ज़रूर बताना। सो यहाँ पे हम डाल देते हैं, यहाँ पे हम लिख देते हैं text and so the adventure begins, ठीक है। आप ब्राइड ग्रूम का नेम डालो एंड डालो and so adventure begins, and हम यहाँ पे welcome text भी अभी लिखेंगे। बाकी ये डेट वेट हटा दो क्योंकि ये welcome board है, इसमें डेट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
सो, हम यहाँ पे लिखेंगे वेलकम कि आप सभी का स्वागत है। सो, यहाँ पे मैं एक अच्छा सा फ़ॉन्ट चूज़ कर लेती हूँ जो इस पर जाएगा। I think Amsterdam will not suit Aprila try कर लेते हैं। सो, ये वाला फ़ॉन्ट एप्रिला है A P R I L A Canva पे मिल जाएगा सर्च कर लेना। सो नाउ इसको थोड़ा नीचे लिख देते हैं सो एडवेंचर बिगिंस और वेलकम को ऊपर लिख देते हैं। नाउ हम इन सबको सिलेक्ट कर लेते हैं एक बार। Select all these elements and group them. So I am selecting them one by one. Phone में जब आप करोगे तो you will feel little difficulty if you have laptop then use that. So ये सिलेक्ट करके मैंने ग्रुप कर दिया है इनको। नाउ अब हमारे जो एलिमेंट हमने पिनिंटरेस्ट से डाउनलोड करके उनका बैकग्राउंड रिमूव करा है, जो स्टार्टिंग में दिखाया है, उनको मैंने यहाँ पे अपलोड कर लिया है। अपलोड फाइल्स करके यहाँ पे आपको दिख जाएगा। सो ये वाला बैकड्रॉप मुझे बहुत ही अच्छा लगा था और मैंने इसे पिनिंटरेस्ट से फ़र्स्ट टाइम देखते ही डाउनलोड कर लिया था। क्यों? क्योंकि वेलकम बोर्ड इज़ लाइक थोड़ा लग्जीरियस, मतलब बहुत सारे गेस्ट आएँगे, फेस्टिविटीज़ है, वेडिंग है, थोड़ा लग्जरी फील होना चाहिए। और ये वेडिंग कार्ड थोड़ा जो टेक्सचर है वो थोड़ा लग्जरी को प्रेजेंट करता है। नाउ यू कैन सी ना टेक्स्ट और वो कितना प्यारा लग रहा है, बहुत ही रॉयल टाइप का वाइब दे रहा है। So that is why I use this background. What I am doing कि मैं एक कर, एक ना एक करके सारे एलिमेंट्स को एक जगह पे ला रही हूँ। ये आपको जब भी वेडिंग कार्ड क्रिएट करना है any time please bring all the, मतलब नॉट ऑल, मतलब मोस्ट ऑफ द एलिमेंट्स को आप उस पर रख के देखो, आपको खुद समझ आ जाएगा कि कौन सा एलिमेंट जा रहा है, कौन सा नहीं जा रहा है, क्या एक्स्ट्रा करना चाहिए जिससे उसमें बहुत ही अच्छा सा एक टेक्सचर या एक वाइब क्रिएट होगी। सो आप ये ज़रूर करा करो कि दो तीन एलिमेंट्स को रख रख के देख लो टेक्सचर के ऊपर। सो, अब मैं इसको थोड़ा सा सेंटर में कर देती हूँ। Now it is looking quite मतलब क्वाइट लग्जीरियस है ना, लग्जरी को शो कर रहा है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। सो, ये वाला हमारा टेक्स्ट, इसलिए मैंने स्टार्टिंग में टेक्स्ट इसलिए लिख लिया था क्योंकि अगर आप फ़ोन में बना रहे हो तो अगर आप बाद में लिखने की कोशिश करोगे ना बहुत प्रॉब्लम होगी, क्योंकि फ़ोन की स्क्रीन काफ़ी छोटी होती है, तो आपकी फिंगर्स भी उतनी है, आप कितनी सारे एलिमेंट्स को एक साथ बॉक्स को मैनेज करोगे। तो इसलिए टेक्स्ट को हमेशा स्टार्टिंग में लिख लिया करो एक अलग पेज पे चाहे तो, और फिर उसके बाद यहाँ पे पेस्ट कर दो डायरेक्ट, बाद में टेक्स्ट लिखने का कोई मतलब नहीं है। सो नाउ हम इसको थोड़ा सा एडजस्ट कर लेते हैं, इसका फ़ॉन्ट साइज़ थोड़ा सा डिक्रीज़ करेंगे।
Now we will use these cute little elephants जो थोड़ा सा इनके ऊपर जितना भी आपने क्लोथिंग मटेरियल देख रहे हो उसमें थोड़ा सा वेडिंग का वाइब है, थोड़ा वेडिंग एलिमेंट्स कलर्स हैं। So I will use these little elephant and you can get these elephants from Pinterest easily. There are many options for elements. आपको जस्ट पिंटरेस्ट पे जाना है, आपका जो भी पसंद का कलर है, जो भी आपको चीज़ें पसंद है, आप उस पर सर्च करो। नाउ मैंने जो गणेश जी का आइडल यूज़ करा है इसमें वो गोल्डन कलर में यूज़ करा है, क्योंकि सारा कार्ड में ना थोड़ा थोड़ा गोल्डन कलर यूज़ हुआ हुआ है। और वेडिंग कार्ड पे आप हमेशा देखोगे कि आपको गणेश जी का कहीं ना कहीं आइकन देखने को मिलता है। मैंने पीछे के वेडिंग कार्ड में यूज़ नहीं करा हुआ है क्योंकि कुछ अलग टाइप के क्लाइंट्स के लिए मैंने बनाया था। ये एक राजस्थानी क्लाइंट के लिए बनाने को उन्होंने बोला था कि उनको welcome board थोड़ा लग्जरी में चाहिए और बाकी जो मेहंदी वेहंदी है उसमें आप थोड़ा राजस्थानी टच डाल देना। सो, इसमें उन्होंने स्पेशली बोला था कि आप गणेश जी को यूज़ करना क्योंकि वो वेडिंग को वैसे तो बोलने की ज़रूरत नहीं होती है, हर वेडिंग कार्ड में गणेश जी होते ही होते हैं। नाउ हमने वो एक सिटिंग अरेंजमेंट यूज़ करा है, ये हमारे ब्राइड एंड ग्रूम है। मैंने इनको चूज़ करा है क्योंकि इनका जो आप लहंगा देख रहे हो उसमें भी थोड़ा सा ब्लू कलर का है, तो वो थोड़ा कॉपरेट लाइक फॉर्मल चीज़ों का थोड़ा वाइब है उसमें, इसलिए सिंपल है पर काफ़ी मतलब मिनिमल एंड काफ़ी minimal and formal kind of a vibe, ठीक है। सो हमने इसको हम अलाइन कर रहे हैं कि सही जा रहा है, ये सब सेंटर में होना चाहिए, सेंटर में नहीं होगा तो वो अलग से पता चल जाता है कार्ड को देख के। हाँ ये सेंटर में है, यस। सो अब इस बॉक्स को छोटा कर लेना, वरना बाद में जब आप दूसरे एलिमेंट्स को इसमें एडजस्ट करोगे तो वो एक दूसरे से कहीं ना कहीं टकराएंगे, उसकी वजह से प्रॉब्लम होगी आपको चीज़ों को मूव करने में। So this is our bride and groom for the welcome board. Okay, I think ये जो पीछे का बैकड्रॉप में जो सिटिंग वाला दिया हुआ है उसके फ्लावर्स मुझे इस कार्ड के साथ मैच होते नहीं दिख रहे। देखते हैं हम इसका क्या कर सकते हैं, हम बाद में इसका कुछ करेंगे। फ़िलहाल डाल रही हूँ वेडिंग रेक्टेंगल करके, तो ये रेक्टेंगल शेप में कुछ अच्छा सा मिलता है तो उसको यूज़ करके फिर डेकोरेट कर दूँगी मैं।
So I think this one is looking very nice या सो इसको एक बार यूज़ करके देखते हैं, इसको देखते हैं हम कैसे मॉडिफाई कर सकते हैं। इसको हम डेकोरेट खुद से करेंगे, ये कहीं से हमें डाउनलोड नहीं करना है। सो, इसके लिए थोड़े से फ्लावर्स देख लेते हैं। So search for flowers, try to search for white flowers, maybe आपको इसमें सारे नहीं मिलेंगे तो एक बार वाइट फ्लावर्स सर्च करके देख लेते हैं। सो, ये वाले फ्लावर्स काफ़ी अच्छे हैं, मैंने यहाँ काफ़ी यूज़ कर लिए थे अलग अलग तरीके के, पर कोई नहीं जा रहा था, तो इनको सबको डिलीट करके ये जो वाइट रोजेज़ हैं इनको यूज़ करेंगे और इसको थोड़ा डेकोरेट कर लेंगे साइड साइड से। या this is looking very nice. अब हमें एक और फ्लावर्स चाहिए होगा जो एकदम हमें सेंटर में चाहिए, वो जो रेक्टेंगल उसके सेंटर में चाहिए होगा, ताकि लाइक वो थोड़े बड़े हों साइज़ में और जो साइड वाले हैं, जो ये मैं जहाँ रोजेज़ यूज़ कर रही हूँ वो थोड़े स्मॉल से भी हों तो वो चल जाएगा। मिडल के लिए कुछ ऐसा चाहिए तो जो थोड़ा सा बड़ा हो और थोड़ा वाइ मतलब लाइक कैसे बताऊँ आपको, थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए और फ्लफ़ी टाइप का होना चाहिए ताकि वो सेंटर में दिखे। हाँ, ये वाले फ्लावर्स काफ़ी अच्छे हैं, ये वाले यूज़ कर लेते हैं, काफ़ी बड़े भी हैं और काफ़ी भरे भरे से भी लग रहे हैं, हरे भरे आई मीन टू से। सो इसको एक बॉटम में और एक टॉप में यूज़ करेंगे। अब आप इन सबको सिलेक्ट करके ग्रुप कर दो, select all of them and then group, and then आपको कॉपी करके दूसरा वाला दूसरी साइड में, ये लेफ़्ट साइड में, वो राइट साइड में यूज़ करना है। ये सारे ग्रुप हो गए हैं सिलेक्ट करके। नाउ कॉपी इट. सो ये काफ़ी अच्छा लग रहा है। I think I really like this one. I think ये बहुत एलिगेंट वाइब दे रहा है थोड़ा सा।
I really want to use a wedding song in intro of this video, but I think YouTube की नई पॉलिसी के हिसाब से कॉपीराइट आपको वो जो फ्री म्यूज़िक है उस पर भी आ सकता है, आज नहीं तो कुछ दिन बाद आएगा, पर आएगा ज़रूर। तो थर्टी सेकेंड भी यूज़ करने में ये लगता है। आई थिंक मेरा कोई वीडियो था जो एक साल पहले आया था, उसमें मैंने I think forty fifty seconds के लिए कुछ एक म्यूज़िक यूज़ करा था, वो फ्री था यूट्यूब की, यूट्यूब मतलब जो स्टूडियो में म्यूज़िक अवेलेबल होता है फ्री में, और उस पर मुझे दो तीन दिन पहले कोई कॉपीराइट दिख रहा है, तो मैंने कहा मतलब इंगेजिंग ऑडियंस को स्टार्टिंग में म्यूज़िक अच्छा लगता है, पर आजकल बहुत प्रॉब्लम है, यूज़ करते हैं तो उसमें कॉपीराइट कभी भी आ जाएगा, आज नहीं तो एक साल बाद आएगा, तो वो सारी वीडियो की मेहनत ख़राब होगी। सो ये वाला पूरा प्रिपेयर हो चुका है। Now this is all done. I think इसके रोजेस एक बार देख लेते हैं। वो वाले फ्लावर्स वाइट वाले रोज़ कहीं पे यूज़ करे, कहीं पे इसलिए नहीं यूज़ करे क्योंकि वो थोड़ा भरा भरा नहीं लग रहा था, वो बहुत खाली खाली लग रहा था और उसको हमें फिल करना था फ्लावर्स के साथ, इसलिए हमने ये जो टॉप और बॉटम पे फ्लावर्स दैट वी यूज़, हमने उन्हीं को यहाँ पे भी यूज़ कर लिया है, सेम फ्लावर्स, ताकि वो थोड़ा सा आपको लाइक ज़्यादा भरा भरा लगे। सो, अब ये दोनों साइड लाओ, लुक एट दिस, कितना अच्छा लग रहा है अभी से। सो, ये कंप्लीट लग रहा है बस ये दो रेक्टेंगल को करने से। सो, अब ये वाले जो फ्लावर्स हैं इनको हम सिटिंग वाला वो बैकड्रॉप बहुत बुरा लग रहा है, वो ग्रीन ग्रीन कलर का। So we use these flowers on this sitting background also. Bride and groom को थोड़ा साइड में करते हैं और ये फ्लावर्स हैं, पहले आप एक फ्लावर लो फिर दूसरा कॉपी करो और उसको एक जगह प्लेस कर दो। अब आप Canva से कॉपी करो, वो पूरा खुद ही अपने आप से कॉपी करता जाएगा। Now you will see Canva copying it. बस थोड़ी सी पोजीशनिंग सही नहीं कर पा रहा है, ठीक है। सो ये सारे फ्लावर्स हो गए हैं हमारे।
हमारे नेक्स्ट वीडियोस में आई थिंक ये welcome board है तो नेक्स्ट वीडियो जो होगा वो मे बी हल्दी सेरेमनी पे होगा, क्योंकि आई थिंक हल्दी सेरेमनी पे होगा, देन मेहंदी पे and then sangeet and then engagement. I think मैंने मेरे को मुझ मैंने इंगेजमेंट का बनाया पहले है, पर आई थिंक वेडिंग फ़ंक्शंस के हिसाब से कहीं पे इंगेजमेंट संग वेडिंग के कुछ दिन एक दो दिन पहले होती है और कहीं पे ये जो फंक्शन स्टार्ट होते हैं उसके पहले होती है। मतलब लाइक अगर आप थोड़ा नॉर्थ साइड में जाओगे तो इधर वेडिंग से एक मतलब कुछ दिन पहले होती है इंगेजमेंट वगैरह, और बाकी जगह स्टार्टिंग में होती है जो ज़्यादातर सिटीज़ वगैरह हैं। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना कि पहले हम इंगेजमेंट का वीडियो आपके लिए डालें या पहले आप हल्दी सेरेमनी का देखना चाहते हो। जो भी आप बोलोगे वो हम डाल देंगे, हमें क्या, हमारा तो तैयार है video. Many of you ask me कि हाँ आप ये टेम्पलेट शेयर कर दो। I am still finding ways because I last time I मैंने एक वेबसाइट क्रिएट करी थी जिसके थ्रू क्या होगा कि आप जितने भी लोग उसमें लॉगिन करोगे वो सारे लोग अलग-अलग उस टेम्पलेट को एक्सेस कर पाओगे, क्योंकि अगर मैं सीधा आपको Canva का दे दूँगी तो प्रॉब्लम ये होगी कि आप एक एडिट करके कुछ चला गया, वही डिज़ाइन पूरा ख़राब कर गया, तो वही आपको मिलेगी। Canva के साथ यही है, any anyone with the link can edit, यही प्रॉब्लम है। तो मैं वेबसाइट पे सोची थी, पर मैंने जब सारे उस पर टेम्पलेट कॉपी अपलोड कर दिए तो वो वेबसाइट पूरी तरह से लाइक हैंग हो गई और वो वर्क ही नहीं कर पा रही है, तो वो मेरे डेस्कटॉप में बुक मार्क बन के रह चुकी है। तो अब इसलिए अगर आपके पास कोई ऑप्शन हो या कोई इजी मेथड हो जहाँ पे आपको लगता है कि हाँ इसके थ्रू ये टेम्पलेट आप हमें दे सकते हो, तो कमेंट में बताना। कमेंट सेक्शन में इसलिए बताती हूँ कि वहाँ पे हम लोग शेयर कर सकते हैं कि आपको क्या लग रहा है इस वीडियो में। इस मतलब sharing is like learning for me, sharing is not always about caring, it is always about learning, ठीक है। सो आप बताना नीचे कमेंट सेक्शन में। सो ये वाली काफ़ी लाइट्स हमारे पास अवेलेबल थी, ये भी पिंटरेस्ट से हैं सेम। आप फ़ोटो डाउनलोड करो, रिमूव बैकग्राउंड वेबसाइट पे जाओ, वहाँ से आप वेबसाइट बैकग्राउंड हटा दो, आपको ऐसा मिल जाएगा, ठीक है। ये लाइटिंग यूज़ कर रहे हैं, बहुत अच्छा ये light, I think this is the most beautiful element, I think बहुत अच्छा एलिमेंट लगेगा ये लाइटिंग। सो इसको हम राइट साइड में भी यूज़ कर लेते हैं कॉपी करके।
हमारा एक लास्ट वीडियो आ चुका है, काफ़ी कमेंट्स आए थे कि हमें मोशन के बारे में और बताएँ। तो हमारे कुछ वीडियोस हैं जिसमें आप आई को ब्लिंक करना सीख सकते हो, आप कार को मूव करना सीख सकते हो, बोट मोशन जो ओनम के पोस्टर्स में यूज़ होती है, वो सारे वीडियोस आ चुके हैं, तो आप चेक कर लेना। मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक डाल दूँगी और यहाँ पर कहीं पे वीडियो में भी आपको उसका लिंक मिल जाएगा, तो वो चेक करना video, बहुत ही अमेजिंग वीडियोस हैं, आपको बहुत कुछ उसमें से सीखने को मिलेगा। और आपको कुछ नहीं करना है, बस तीन चार कुछ क्लिक करने हैं और वो वीडियो प्रिपेयर हो जाएगा। उस मैं ज़्यादा उसमें डिफ़िकल्टी बताने वाली कि पहले आप एक घंटे तक बट वो ही ढूंढते रहो इफ़ेक्ट, आपको बस दो तीन स्टेप में सारा मोशन क्रिएट हो जाएगा सिंपल। तो वो चेक ज़रूर करना प्लीज़। आई थिंक ये पूरा प्रिपेयर हो गया, पर समथिंग इज़ मिसिंग ना। आई थिंक एलिमेंट एलिफेंट एक ही साइड में है, हम इसको कॉपी करके दोनों साइड पे कर सकते हैं। इसको कॉपी कर लेते हैं एलिमेंट को, लेफ़्ट साइड में यूज़ कर लेते हैं। अब फ्लिप कर दो, नीचे ऑप्शन होता है Canva में फ्लिप का, horizontal and vertical, this is the option, flip कर दो।
ये कुछ छोटी छोटी सी एडजस्टमेंट हैं जो मैं कर रही हूँ, क्योंकि मेरे को कार्ड को देख के ही समझ आ रहा है कि सारी चीज़ें एक लाइन में होनी चाहिए। नेम थोड़ा सा लेफ़्ट जा रहा है ज़्यादा, तो इस वजह से मैं एडजस्ट कर रही हूँ, क्योंकि छोटी छोटी सी चीज़ें हैं जो कार्ड में आपको ईजिली पता, क्योंकि ब्राइड एंड ग्रूम सेंटर में होते हैं कार्ड में हमेशा, या लेफ़्ट साइड में होते हैं जनरली। सो अगर चीज़ें उनसे अलाइन नहीं है ना तो पता चल जाता है कि हाँ ये कार्ड अगर दो पार्ट में इसको फाड़ दें या दो कार्ड दो पार्ट्स में इसको डिवाइड कर दें तो ये बहुत ही अजीब लगेगा। इसलिए आप हमेशा इसको कार्ड को ऐसे सोचो कि अगर इसको हम फोल्ड करें तो क्या दोनों चीज़ें सेम साइज तरीके से जाएंगी। और कुछ एलिमेंट्स चाहिए, देखते हैं यहाँ पे मिलेंगे कि नहीं। एलिमेंट्स में जाते हैं एंड सर्च करते हैं गोल्डन सर्कल, क्योंकि थोड़ा सा गोल्डन कलर अभी कम है, उसको यूज़ ज़्यादा करना है। उन्होंने बोला था कि थोड़ी सी लग्जरी वाइब आनी चाहिए या लग्जीरियस फील होना चाहिए। एक्चुअली उनका कार्ड जो है वो मैं उनको दे चुकी हूँ जिन्होंने एक क्लाइंट ने ऑर्डर दिया था। ये मैं सिर्फ आपको उनका एक कार्ड जो मैंने बनाया था उसका कॉपी बना के दिखा रही हूँ कि कैसा है। थोड़ा सा उनके ब्राइड एंड ग्रूम के हमने फेसेस वगैरह ड्रॉ करे थे, वो हम सेम नहीं दिखा सकते वरना प्रॉब्लम हो जाएगा, तो इसलिए हम आपको थोड़ा सिमिलर दिखा रहे हैं, सेम नहीं। थोड़ा कुछ मंडला टाइप में कुछ गोल्डन कलर का सर्कल होता है ना, जो दिवाली रंगोली का होता है, उस तरह का ढूंढ रही हूँ मैं, देखते हैं यहाँ मिलता है कि नहीं। I think this one is very pretty, I will use this. इसको थोड़ा सा साइज़ में कम कर लो, स्मॉल बिल्कुल, एंड then जहाँ एलिफेंट है उसके टॉप में इसको प्लेस कर देते हैं। So it will look very nice I think. Yeah it's looking amazing. So ये थोड़ा वेडिंग वाइब, फायर क्रैकर्स और रंगोली दोनों की वाइब एक साथ देगा। So it's good. Now I think my card is ready and it is very, मतलब it is very pretty. So ये काफ़ी अच्छा लगा। आई थिंक मैंने जितने कार्ड यू बनाए हैं अब तक, मुझ my most favourite is this one. If I have to use personally I will definitely use this. So ये वाला कार्ड आप लोग ट्राई करना, बना के देखना, बहुत ही प्यारा कार्ड है, बहुत ही ईजिली बन जाएगा।
सो, अब हम इसको नेम दे देते हैं क्योंकि काफ़ी सारे वीडियो हम कंटेंट आपके लिए ला रहे हैं इसलिए हमें हर किसी को नेम और डेट से सेव करना पड़ रहा है ताकि फ़ंक्शंस आगे पीछे ना हो। तो दिस इज़ welcome board और ये रहा हमारा प्यारा सा वेलकम बोर्ड. सो हम ये वीडियोस आपके लिए ला रहे हैं आपके काफ़ी कमेंट्स प्यारे प्यारे आ रहे हैं। Please if you like this video then please subscribe our YouTube channel आपको ऐसा कंटेंट ताकि आगे भी मिले। And thank you for your time. Bye.